इंसर्ट विच रब्ड इंटू एवरी गुजराती यह गुजरात का अपमान है और खडगे साहब सोनिया जी के कहने पर आपने गुजरात में जाके गुजरात की मिट्टी पर खड़े होकर गुजरात के बेटे के लिए जिस प्रकार के शब्दों का प्रयोग किया है उससे क कॉंग्रेस को आइना दिखाने का काम गुजरात की जनता करेगी बंदुगर मैंने इसलिए कहा कि मलिकार जुन खडगे जी के ये वक्तव्य नहीं है ये वक्तव्य सोनिया गांधी और राहुल गांधी जी के है क्यूंकि जिस प्रकार का नफरत गांधी परिवार में नरें जम्भतो सोनिया जी से होता है और गाली देने का काम तमाम कॉंग्रेस के नेता करते हैं आप याद कीजिए सबसे पहले मोदी जी को मौत का सौधागर मौत का सौधागर कहके संबोधित किया था आदर्निय सोनिया गांधी जी ने क्या नतीजा रहा है जब एक गुजराती को जब एक मेहनत कश गुजराती को मौत का सौधागर कहा जाता है तो गुजरात की जनता ने सोनिया जी और कॉंग्रेस पार्टी को इसका जवाब दिय नतीजा हमने देखा है और आज फिर से मलिकार जुन खड़गे जी प्रधान मंत्री जी को रावन कह रहे हैं और इतना ही नहीं आज से एक हफ्ते पहले मधुसुदन मिस्त्री जो कॉंग्रेस के बड़े नेता है उन्होंने कहा था कि हम मोदी को अवकात दिखा देंगे मुझे कहते हुए दुख हो रहा है कि आज नरेंद्र मोदी जी पूरे विश्व में हिंदुस्तान कहां खड़ा है किस पाइदान पे खड़े हैं इसको बता रहे हैं ग्यारहवे नंबर स्थान से अगर हिंदुस्तान पाँचवे नंबर का आर्थिक शक्ती बनता है और उसके पीछे नरेंद्र मोदी जी की मेहनत है तो मोदी जी को अवकात दिखाने की बात मदुसुदन मिस्ट्री और कॉंग्रेस पार्टी करती है केवल रावन नहीं कहा गया बार बार जो उकात दिखा देंगे उकात दिखा देंगे कहा गया है क्या उकात दिखा देंगे सोनिया जी मोदी जी ने सर्जिकल स्ट्राइक करके पाकिस्तान को सबक सिखाया पाकिस्तान को अपनी उकात दिखाई मोदी जी ने जिस प्रकार से आतंकवाद की खिलाफ काम किया है आतंकवाद को अपना आउकाद दिखाया कि तुम सर उठा करके हिंदुस्तान में जी नहीं सकते हो आतंकवाद तो इस कारण से आप मोदी जी को रावण और आप मोदी जी को आउकाद दिखाने की विशेवे बताएंगे बंदुगण इतना ही नहीं आप याद करिए किस प्रकार से सेक हुसेन ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के लिए 2022 2022 में कहा था कि वो कुट्टे की मौत मरेगा आप लोगों ने नियूस में भी दिखाया था पूरा का पूरा इस पे भारतिय जंता पार्टी ने प्रेस कॉंफरेंस भी किया था प्रधान मंत्री के लिए इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग और सुबोध कांच सहाय ने कहा था हिटलर की मौत मरेगा मोदी आप सोच के देखे किस प्रकार की कामना कॉंग्रेस पार्टी की रही है केवल रावर नहीं कुट्टे की मौत मरना, हिटलर की मौत मरना अलकालांबा ने कहा था वो नालायक प्रदान मंत्री है ठीक उसी प्रकार मोदी जी के लिए नाना पटोले ने कहा था कि मोदी को मार भी सकता हूं कॉंग्रेस पार्टी के अध्यक्ष महराश्टर के आपको याद है ना कि अगर अवश्यक्ता पड़े तो मैं मोदी को जान से मार सकता हूं कि यह भी नाना पटोले ने कहा था इतना ही नहीं राक्षस की तुलना एक बहुत बड़े नेता कांग्रेस पार्टी के पूर्व मंत्री उमंग सिंगार ने कहा था कि मोदी एक राक्षस है तो वहीं दूसरे ने कहा था मोदी क्रूर प्रधान मंत्री है और यह रंदीव सुर्जे वाला है जिन्होंने कहा था कि मोदी एक क्रूर प्रधान मंत्री है और रंदीव सुर्जे वाला ने खुद कहते हैं अमरिका में भी कहा जब उनसे किसी ने पूछा कि आपके पीछे उर्जा का कारण क्या है तो मोदी जी ने कहा रोज धाई तीन किलो गाली जो मुझे परोसा जाता है कांग्रेसियों द्वारा उसी से मुझे उर्जा मिलती है जब भरस्टाचारी जब परिवा जा रहा है टुकडे टुकडे गैंग जब ये प्रधानमंत्री को गाली देते हैं तो इसमें एक ही संदर्व होता है कि प्रधानमंत्री देश को जुड़ा हुआ देखना चाहते हैं इसी लिए जो देश को खंडिक देखना चाहते हैं वो प्रधानमंत्री को गाली देने का काम कर रहे हैं दंदुगन आज भारतिय जंता पाटी प्रत्येक गुजराती से हाथ जोड़के अपील करती है कि आप सभी याद रखिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी देश के प्रधान मंत्री हैं उनको रावन कहना रावन का अर्थ होता है जो सत्य का अपहरन करता है रावन का अर्थ होता है जो पाप का साथ देता है धर्म का साथ नहीं देता है प्रतेक गुजराती से आज हम ये अपील करते हैं कि जिस पार्टी के मुखिया ने इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग गुजरात के स्वाभिमान के लिए गुजरात के बेटे के लिए गुजरात के सपूत के लिए किया है प्रतेक गुजराती उनके खिलाफ खड़े हो जाए प्रतेक गुजराती कॉंग्रेस पार्टी को सबक सिखाए और सत प्रतीशत गुजराती घर से बाहर निकल कर वोट करे सत प्रतीशत 100% गुजराती शुट कम आउट To vote against this kind of mentality of the Congress party The mentality of the Congress party To denigrate the post of the Prime Minister By calling him Ravan आपको बदला लेना है Revenge लेना है और ये बदला लोकतांतरिक तरीके से होना चाहिए ये बदला participation से लोकतांतर में 100% participate करके 100% मतदान अपने सपूत के नाम 100% voting for the son of the soil नरेंद्र मोदी जी इसके माध्यम से ही आप मौत के सौधागर कहने वाली सोनिया जी के पाटी से बदला ले सकते हैं और उन्हें एक सबख सिखा सकते हैं इतना कहके मैं अपने वानी को विराम दूँगा कोई प्रशन हो तो अवश्य पूछे मैं पहले तो इस मंच से स्वामी नारायन संप्रदाय को जैश्री नारायन कहूंगा उनका नमन करूंगा मैं खुद भी स्वामी नारायन संप्रदाय से जुड़ा हुआ हूँ और खुद भी अक्षरधाम समय समय पर जाकर पूजा अर्चना करता हूँ ये इतनी बड़ी संथा है इतनी बड़ी संगठन है और मानव प्रेम का संगठन है किस प्रकार से मानव से मानव को जोड़ा जा सके किस प्रकार से मानवता को आगे बढ़ाया जा सके अनादी काल से यह संगठन यह संथा धर्म के आधार पर किस प्रकार देश आगे बढ़ सक कि सेवा की अधार पर कैसे भारत आगे बढ़ सके इसकी चिंता करता रहता है कहीं फ्लड हो कहीं भुकंप हो कहीं कोई त्रासदी हो तो हम पहले देखते हैं कि स्वामी जो होते हैं हमारे स्वामिनात संप्रदाय के वो खड़े रहते हैं मगर उस अक्षरधाम अपने आप में गाथा है उसके बावजूत आम आदमी पार्टी का इस प्रकार का गाली एक तरह आप देख रहे हैं कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी जब प्रमुक स्वामी के संस्कार में गए थे उनके आखों से आसुच लग गए उन्होंने कहा आप लोगोंने तो गुरु कोया ह मैंने अतना पिताक होया है प्रधान मंत्री जी की ये शद्धा है मगर दूसरी तरफ दूसरे पॉलिटिकल पार्टी का इस प्रकार का बयान उन्हें मुझे वो अंग्रेजी शब्द कहने से भी बहुत कष्ट हो रहा है मैं वो शब्द दोराना नहीं चाहूंगा जिस प्र स्वामी नारायन संप्रदाय के लिए मुझे लगता है ऐसे लोगों को राजनिती में रहने का एक पल की भी उनकी अवश्रक्ता नहीं यह गुजरात का अपमान है गुजरात की मिट्टी का अपमान है अरविंद केजरिवाल जी को माफी मांगनी चाहिए हाथ जोड़ करके और बरखास्त करना चाहिए ऐसे विक्ती को जो इतने बड़े संप्रदाय के लिए ऐसे गिनोने शब्द का प्रयोग कर सकता है मैं पुनह कहूंगा कि यह जो स्लैंग मैच गाली फेस्टिवल चल रहा है एक तरफ प्रधान मंत्री को रावन एक तरफ स्वामी नारायन संप खड़े नहीं है आप उन्हें सबक सिखाएंगे